बहुत से लोग मुझसे बार बार पूछते हैं कि भैया MATURE कैसे बने, MATURE बनने के ऊपर आप वीडियो बनाओ। आज कुछ बहुत जरूरी बातें बताऊंगा जिनको अपनाने से ही अपनाने वाला बहुत MATURE हो जाता है, समझदार हो जाता है। जिस इंसान का ध्यान अच्छा जीवन जीने पर है, ना कि अच्छा जीवन खुद को जीते हुए दूसरों को दिखाने पर है। समझे इस बात को? हर सेकंड आप ये नहीं सोचते कि आपके जीवन का कौन सा पहलू दूसरों को फैसिनेट करेगा, दूसरों को अच्छा लगेगा, दूसरे जलेंगे, ईर्ष्या करेंगे। कई लोगों की आदत होती है ना, हर क्षण यही सोचते हैं कि कौन सी फोटो ले लूं कि मैं बहुत अच्छा लगूं। बाहर घूमने भी जा रहे हैं, सिर्फ फोटो ही फोटो ले रहे हैं, एंजॉय नहीं कर रहे, ना मौसम के मजे ले रहे, नज़ारों के मजे ले रहे, सिर्फ अच्छी फोटो खींचनी है जो बेस्ट लगे लोगों को। कोई फैसला ले रहे हैं, घर ले रहे हैं, गाड़ी ले रहे हैं, ऐसा लेना चाहिए जो अच्छा लगे लोगों को। तो जो इंसान हर क्षण जीवन को एंजॉय करता है, जीवन को जीता है, अपनी दृष्टि से जीता है, वो MATURE है। जिस इंसान ने ना बोलने का कॉन्फिडेंस सीख लिया, नो, नो मींस नो, वो इंसान समझो MATURE बन गया। अक्सर क्या लोग हमें इमोशनली ब्लैकमेल करते हैं, बहुत ज्यादा कन्विंस कर देते हैं, पट्टियां पढ़ा देते हैं, पहाड़े पढ़ा देते हैं, और हम ना नहीं कह पाते। और उस एक गलत हां से हमारे सालों साल खराब हो जाते हैं, मॉरल्स खराब हो जाते हैं, हमारा नुकसान हो जाता है, हमारी वैल्यू कम हो जाती है, हम गलत राह पर निकल जाते हैं। तो अगर आपको MATURE बनना है, सबसे पहले ना कहना सीखो, अपने लिए ना कहना सीखो, अपने भविष्य का सोच के ना कहना सीखो, दूसरे इंसान की मंशा को समझ के ना कहना सीखो, दूसरे इंसान को हर्ट करना सीखो। अगर आपके ना से वो हर्ट हो रहे हैं, उनको गुस्सा आ रहा है, अपनी भलाई का सोचना सीखो। जब आप खुद को रोकना सीख लेते हो, आपको अपनी लिमिट पता है, कोई भी काम कितना करना है, खाना है तो कितना खाना है, गुस्सा करना है तो कितना करना है, घूमने फिरने जाना है कितना जाना है, पढ़ाई करनी है कितनी करनी है, किसी की बदतमीजी का जवाब भी देना है तो कितना देना है, आपके संस्कार क्या है, कहां रुक जाना है। आप अपने आज को भविष्य के साथ मैच कर पाते हो, समझते हो कि आज जो कर रहे हो उसका भविष्य पर कैसा असर पड़ेगा, और गलत पड़ेगा तो तुरंत रुक जाते हो। जो काम अक्सर लोगों के माता-पिता करते हैं, जब वो इंसान खुद के लिए वो काम करना शुरू कर देता है, वो MATURE बन जाता है। तो खुद को रोकना सही समय पर गाड़ी के स्टेशन से निकलने से पहले बहुत जरूरी है दोस्तों। तो खुद पर लगाम लगाया करो, सोचा करो कि आज जो मैं कर रहा हूं सही कर रहा हूं, बहुत ज्यादा आगे तो नहीं निकल आया, बहुत ज्यादा गलत तो नहीं कर रहा, तुरंत रोक लो। आपको अपनी लाइफ के बारे में अवेयर होना पड़ेगा, न्यूट्रल पर्सपेक्टिव लेना पड़ेगा, माता-पिता की तरह सोचना पड़ेगा, भविष्य का सोचना पड़ेगा।
दोस्तों, MATURE लोग कभी भी अपना गुस्सा अपने से कमजोर लोगों पर या जो आपको प्रेम करते हैं या जो मजबूर हैं, जो आप पर डिपेंडेंट है, उन पर ट्रांसफर नहीं करते। सबसे बड़ी इमेच्योरिटी यही है, आपके सीनियर ने गुस्सा करा, सीधा जाके घर पे उतार दिया, बच्चों पर उतार दिया, पति या पत्नी पर उतार दिया, माता पिता पर उतार दिया, या अपने जूनियर्स पर उतार दिया बिना किसी कारण के। MATURE इंसान कभी ये हरकत नहीं करेगा, ना तो वो गलत बात सहेगा, ना वो किसी से नाजायज दबेगा, जवाब देना उसे आता है, बदतमीजी सहन नहीं करेगा, और गलत है तो चार बातें सुन लेगा और अपने ऊपर उन बातों को अपनाएगा, अपनी गलती को मानेगा, आगे के लिए सीख लेगा, या उस इंसान को फेस करेगा कि मेरे साथ बदतमीजी आप नहीं कर सकते। दूसरों पर अपना गुस्सा ट्रांसफर कभी नहीं करेगा। दोस्तों, जो MATURE लोग होते हैं ना, वो इमोशंस को रिएक्शन से सेपरेट रखते हैं, अलग रखते हैं, चाहे उनके हों या दूसरे के हों। वो दूसरों की मानसिक स्थिति को और अपनी मानसिक स्थिति को अपने या दूसरों के एक्शन से अलग देखते हैं। जैसे कि इस समय आपको बहुत गुस्सा आ रहा है, आपका बच्चा आपसे कुछ पढ़ने के लिए आ गया, कुछ पूछने के लिए आ गया, आपको पता है आप गुस्से में हो और आपको अपना गुस्सा बच्चे पर नहीं उतारना है, गुस्सा बच्चे पर नहीं है, इन दोनों चीजों को अलग रखना है। इस समय आपका फर्ज, आपका एक्शन है, आप अपने बच्चे की मदद करो या उसको ये बोल दो कुछ समय बाद आना। कोई इंसान बहुत गुस्से में था, आपका अपना आपसे बहुत प्रेम करता है, आपकी परवाह करता है, आपसे चार बातें गुस्से में कह गया, तो समझो कि वो गुस्से में था, ये उसने नहीं बोला, उसके गुस्से ने बोला है। आपको पता है कि वो आपके बारे में कैसा महसूस करता है, उस बात को आई गई कर दो। या किसी ने आपको डांटा तो समझो कि क्यों डांटा, क्या गलती आपने करी, कैसे आपको सीखना है, इंप्रूव करना है। और ये सब अच्छी चीजें आप तभी कर सकते हो जब आप इमोशंस को अपने और दूसरों के एक्शन से, रिएक्शन से अलग रखोगे, क्योंकि अक्सर गलत भाव के चलते हम गलत एक्शंस कर देते हैं। अपने भाव हमें बेबस कर देते हैं, गलत इमोशंस हमें बेबस कर देते हैं और बाद में हम गिल्ट में जीते रहते हैं। जो इंसान अपना सिर ऊंचा रख के जीता है सिर्फ इसलिए कि वो है, उसको एक जीवन मिला है, वो अपना जीवन जी रहा है, वो एक यात्री है, इसलिए अपना सिर ऊंचा रखता है। वो जानता है वो परफेक्ट नहीं है, उसमें कुछ कमियां भी हैं, कुछ अच्छाइयां भी हैं। वो अपनी कमियों की वजह से सर झुकाकर नहीं जीता। मुझे ये नहीं आता तो मैं सर झुकाकर जीऊंगा, लोगों से दबूंगा, लोगों की गालियां सुनूंगा, बदतमीजी सहूंगा। अगर आपको इंग्लिश में बोलना नहीं आता, बहुत अच्छे से नहीं बोल पा रहे, एक तो आप प्रैक्टिस करोगे, इसके अलावा आप अपने आप को लोगों से कम नहीं समझोगे। और ज्यादातर ऐसे ही होता है, लोग अपने आप को कम समझते हैं, मेरे को इंग्लिश नहीं आती, बहुत से मैसेज आते हैं मेरे पास, नहीं आती तो नहीं आती, मातृभाषा तो आती है अपनी, उसमें अच्छे से बोलो। अपनी मातृभाषा बोल के कोई गुनाह थोड़ी कर रहे हो, इंग्लिश कोई साक्षात भगवान के शब्द थोड़ी है। ठीक है, करियर में मदद मिलती है, इंप्रूव करो, सीखो। कोई आपको जज कर रहा है, मजाक उड़ा रहा है, वो उसका छिछोरापन है, उसकी नासमझी है, वो उसकी इनसिक्योरिटी और पर्सनैलिटी दिखा रहा है कितनी नीची है कि जो अपनी मातृभाषा को वैल्यू ना देके दूसरी भाषा को इतनी वैल्यू दे रहा है।
और किसी इंसान को सिर्फ उसके बोले हुए शब्दों पर जज कर रहा है, उसके दिमाग पर, बुद्धि पर नहीं जज कर रहा। खुद को एक्सेप्ट करना सीखो। मैं जैसा हूं वैसे ही अच्छा हूं, सुधरूंगा, इंप्रूव करूंगा, पर ऐसे भी अच्छा हूं, ठीक हूं। सर ऊंचा करके जीऊंगा, सर नीचा करके जीऊंगा तो लोग मेरा इस्तेमाल करेंगे, दबाएंगे, गुलाम की तरह ट्रीट करेंगे, मेरा कोई भला नहीं होगा। जब आपको एहसास होता है कि कई बार आपका सबसे बड़ा, सबसे खतरनाक, सबसे सही जवाब सिर्फ एक हल्की सी मुस्कुराहट और उसके बाद बिल्कुल चुप्पी होती है। कई बार सबसे बढ़िया बेहतरीन जवाब बिना शब्दों के दिया जाता है। जो इंसान लोगों को सिर्फ इसलिए माफ कर देता है ताकि वो दूसरा गलत इंसान जिसने गलत किया है उसके दिमाग पर हावी ना रहे, उसके मन पर हावी ना रहे, मैं उसी गलत इंसान के बारे में पूरे दिन सोच सोच के अपना समय खराब ना करूं। मुझे आगे बढ़ना है, इस इंसान से मुक्त होना है, इसलिए मैं इसको माफ करता हूं। इसका मतलब ये नहीं कि मैं इसकी करनी को भूल गया, हमेशा याद रहेगी इसकी करनी जो इसने किया है कि ये कैसा इंसान है, इससे दूर रहूंगा, बचूंगा या उस हिसाब से एक्शन लूंगा, लेकिन मैं इसको माफ करता हूं अपनी खातिर। वो अपने भविष्य को बेहतर बनाने के लिए उस इंसान को माफ कर देता है। बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन खुद को उन बेड़ियों से मुक्त करने का यही तरीका है। पहले ही उस इंसान ने बहुत दुख दे दिए, गलत कर दिया, अब हमें अपने साथ गलत नहीं करना।